YouTube पे आपने भी बहुत सारे चैनल्स देखे होंगे जिन पे art & craft वाली वीडियोज अपलोड होती हैं, DIY वाली वीडियोज अपलोड होती हैं, यानी कि do it yourself, यानी कि इस तरीके की जो भी वीडियोज होती हैं तो इनमें बहुत सारी चीज़ें बताई हुई होती है। मतलब कि इन वीडियोज में वो चीज़ें होती हैं जिसके थ्रू हमारी जो डेली लाइफ वो आसान हो जाती है, या फिर हमारे घर में जो भी वेस्ट मटेरियल्स पड़े होते हैं या फिर बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिनके थ्रू हम बहुत सारी ऐसी चीज़ों को क्रिएट कर सकते हैं, बना सकते हैं, जिनके थ्रू हम अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं, सजा सकते हैं, या फिर हमारे घर का जो बाहरी हिस्सा है उसको भी हम डेकोरेट कर सकते हैं बहुत ही आसानी से, वो भी वेस्ट मटेरियल से। तो ऐसे बहुत सारे चैनल्स यूट्यूब पे अवेलेबल हैं। इनमें से ही एक बहुत ही पॉपुलर चैनल है 5 मिनट क्राफ्ट। हो सकता है कि आपने इस चैनल को कभी ना कभी देखा होगा। तो अगर आपके अंदर भी इस तरह के स्किल्स हैं, यानी कि आपको भी वेस्ट मटेरियल से बहुत सारी चीज़ें बनानी आती है, या फिर art & craft वाली चीज़ों में आपको इंटरेस्ट है, या फिर DIY वाली जो चीज़ें हैं, यानी कि आपको भी बहुत सारी ऐसी ट्रिक्स पता है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी पता हैं जिनमें आप ऐसी चीज़ें बताते हो जिससे लोगों की लाइफ आसान हो सकती है, तो वो सब कुछ आप क्रिएट कर सकते हो। तो वो सारी चीज़ें आप किस तरीके से शूट करोगे, कैसे एडिट करोगे, कैसे टॉपिक्स फाइंड करोगे, वो सब कुछ आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है निशांत कुमार और आप देख रहे हैं Sikho computer and tech YouTube channel. तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। देखिए, सबसे पहली बात कर लेते हैं कि इस तरह की वीडियोज किस टाइप की होती हैं। तो इस तरह के जो भी वीडियोज आपने देखी होंगी अभी तक यूट्यूब पे, तो उनमें से बहुत ही कम वीडियोज आपको मिलेंगे जिनमें लोगों का फेस आपको दिखाई देगा। यानी कि ये जो art & craft वाली वीडियोज होती हैं, ये सारी वीडियोज इस तरीके की होती है कि इनमें सिर्फ बैकग्राउंड म्यूजिक चलता है और वीडियो हमारे सामने चलते रहता है। इसमें ना कोई वॉइस होता है, ना ही किसी का फेस सामने दिखाई देता है। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर आपको इस तरह की वीडियोज को क्रिएट करना है, आपके माइंड में है मैं भी art & craft वाला चैनल क्रिएट करूं, तो आप बिल्कुल ही आसानी से क्रिएट कर सकते हैं। ऐसे कंटेंट अगर आपको पता है तो आप अपने चैनल, एक अपना चैनल क्रिएट करके उस पर अपनी वीडियोज अपलोड कर सकते हैं बिना फेस दिखाए। यानी कि आपको सिंपल से वीडियो शूट करना है, उसके पीछे बैकग्राउंड म्यूजिक लगा देना है, बस वीडियो कंप्लीट, उसको यूट्यूब पे अच्छा सा थंबनेल बना करके अपलोड कर देना है, ठीक है। अब सेकंड चीज़ की बात कर लेते हैं कि आपके पास कौन-कौन सी चीज़ें होनी चाहिए। तो ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत आपको नहीं है, आपके पास बस एक स्मार्टफोन आपका होना चाहिए और उसके बाद अगर पॉसिबल हो तो एक ट्राइपॉड हो तो बहुत ही बेहतर होगा, क्योंकि अगर ट्राइपॉड रहेगा तो जो भी चीज़ें आप कर रहे होगे तो वो अच्छे से रिकॉर्ड होगा और आपकी वीडियो ज़रा सा भी हिलेगी डुलेगी नहीं, बिल्कुल ही परफेक्ट होगी, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप अगर चाहें तो ऑनलाइन भी 200 से 300 के बीच में एक ट्राइपॉड खरीद सकते हो अपने स्मार्टफोन के लिए।
जिससे आपका काम आसानी से स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि आप आसानी से उस ट्राइपॉड से वीडियो शूट कर पाओगे, ठीक है। अब नेक्स्ट चीज़ की बात कर लेते हैं कि इस तरह के वीडियोज को आप शूट कहाँ करेंगे, यानी कि अगर आपको art and craft वाली वीडियो शूट करनी है, DIY वाली वीडियो शूट करनी है, तो आपके घर में जो भी स्पेस है, जहाँ पे भी अच्छी रोशनी आती है दिन के टाइम में, या फिर घर में लाइट्स की कोई प्रॉब्लम नहीं है, यानी कि लाइट्स का भी अच्छा प्रबंध है, लाइट्स का भी अच्छा मैनेजमेंट है, तो आप घर के किसी भी कोने में, किसी भी कॉर्नर पे अपने वीडियो को शूट कर सकते हैं। और आपको अगर इसमें वॉइस देने की ज़रूरत ही नहीं है तो आपके लिए कोई परेशानी वाली बात ही नहीं है। आपको जब भी टाइम मिले आप तब वीडियो शूट कर सकते हैं। घर में शोरगुल हो रहा हो, बच्चे हल्ला कर रहे हैं, तो भी कोई परेशानी वाली बात नहीं है। आप अपने वीडियो आसानी से शूट कर सकते हैं, क्योंकि आपको अपने वीडियो को जब आप वीडियो कंप्लीट कर लेंगे तो उसको उसके मेन साउंड को म्यूट करके उसके उसमें बैकग्राउंड म्यूजिक अप्लाई कर देना है। तो ज़्यादा परेशान होने वाली बात है ही नहीं कि घर में शोरगुल हो रहे हैं तो हम अपने वीडियो को कैसे शूट करें। घर में कितना भी शोरगुल हो रहा हो, आप अपने इस तरह की वीडियोज़ को शूट आसानी से कर सकते हो, ठीक है। अब इन चीज़ों के अलावा सबसे मेन चीज़ क्या है, वो है टॉपिक्स। यानी कि अगर आप art and craft के लिए अपना चैनल क्रिएट कर देते हो तो उसके लिए आपको हर वीडियो के लिए टॉपिक्स तो चाहिए ही। तो टॉपिक्स सबसे पहले आपके माइंड से आएंगे, यानी कि आपके खुद के माइंड से, यानी कि जो भी चीज़ें आप क्रिएट करने वाले हो, जो भी क्रिएशंस आपके माइंड में चलते रहती हैं कि हाँ, अगर मान लीजिए कि सपोज मैं एक बात बता रहा हूँ कि अगर मान लीजिए कि कोई पेपर है, अगर आपको पता है कि इस पेपर को किसी तरीके से मोड़ के एक अच्छा सा घर बनाया जा सकता है, या फिर प्लास्टिक के बोटल्स हैं घर में वेस्ट पड़े हुए हैं, उनको यूज करके बहुत सारी चीज़ें क्रिएट की जा सकती हैं। ऐसी चीज़ें अगर आपके माइंड में आती हैं तो उस चीज़ को आप ज़रूर करें। यानी कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचना है कि अगर कोई आइडिया आपके माइंड में आया और आपको लग रहा है कि ये तो बहुत अच्छा है, अगर इस तरीके से इस चीज़ को बनाया जाए तो बहुत ही अच्छी लगेगी, और फिर वहीं पे अगर आप ये भी सोच रहे हैं कि ये चीज़ें लोगों को पसंद आएंगी कि नहीं आएंगी, तो ऐसी चीज़ों के चक्कर में आपको नहीं पड़ना है। अगर आपके माइंड में इस तरह के कोई भी आइडियाज़ आ गए कि ये, ये जो मटेरियल है इसको मैं इस तरीके से करके और बहुत ही अच्छी चीज़ें क्रिएट कर सकता हूँ, बना सकता हूँ, या फिर आप बना सकते हैं, तो ज़्यादा सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। अगर आपके माइंड में आ गया तो बस फटाफट उस चीज़ को क्रिएट कीजिए, उसके ऊपर वीडियोज़ बनाइए और यूट्यूब पे अपलोड कर दीजिए। उसमें से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे कि जिनको वो चीज़ें पसंद नहीं भी आएंगे, लेकिन वहीं पे आपको बहुत सारे ऑडियंस ऐसे भी मिलेंगे जिनको वो चीज़ें बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगी, ठीक है। तो इस चीज़ के बारे में आपको सोचने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपके माइंड में जो भी क्रिएशंस आती है उनको आप फटाफट क्रिएट करो, बनाओ, वीडियो शूट करो और अपने चैनल पे अपलोड करो। That's it. इससे ज़्यादा आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है।
और इस तरह की चीज़ें आपने अपने माइंड से सोची। इसके अलावा आपको इंटरनेट पे भी बहुत सारे इमेज मिल जाएंगे। गूगल पे अगर आप जा कर के सर्च करोगे art and craft और इमेज वाले सेक्शन पे अगर आप जाएंगे तो बहुत सारी इमेज मिल जाएंगी। इंस्टाग्राम पे भी आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी और ख़ुद यूट्यूब के ऊपर भी बहुत सारी वीडियोज़ पड़ी हुई हैं, तो उनको देख देख करके आप आइडिया लगा सकते हैं कि किस तरीके से कौन सी चीज़ों को क्रिएट करना है और उन चीज़ों को देख करके आप भी बहुत सारी चीज़ें क्रिएट कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं। art and craft और DIY के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं, टॉपिक्स की कमी ही नहीं है। सिंपल से आपको बस यही सोचना है कि जो भी चीज़ें हमारी डेली लाइफ को आसान बना सकती हैं, परफेक्ट बना सकती हैं, छोटी-छोटी चीज़ें हैं और वो हमारी लाइफ को बहुत ही परफेक्ट बना सकती हैं, तो वो सारी चीज़ें उन उन सारी चीज़ों के ऊपर आप वीडियो क्रिएट कर सकते हो, वीडियो शूट करके कंप्लीट करके अपने चैनल पे अपलोड कर सकते हो, ठीक है। तो art and craft या फिर DIY, इन दोनों को आप एक ही चैनल पे अपलोड कर सकते हो, ज़्यादा सोचने वाली बात नहीं है। तो कहने का मतलब यही है कि अगर आपको कोई भी चीज़, जैसे पेपर से आपको बहुत सारी चीज़ें बनानी आती है, यानी कि कोई भी कागज़ का टुकड़ा है उसको आप थोड़ा बहुत इधर उधर करके कट वगैरह करके या फिर उसको फोल्ड करके बहुत सारी चीज़ें क्रिएट कर सकते हो, उन, तो उन हर एक के ऊपर वीडियो बनाइए। आप प्लास्टिक के waste material से बहुत सारी चीज़ें क्रिएट कर सकते हो, उनके ऊपर भी वीडियोज़ बनाइए। या फिर हमारे घर में और भी बहुत सारे जो कपड़े होते हैं वेस्ट पड़े रहते हैं, तो उनसे भी अगर आप बहुत सारी चीज़ें बनाना सिखा सकते हो लोगों को, तो उन चीज़ों के ऊपर भी आप वीडियोज़ बना सकते हैं, ठीक है। मतलब कि जिन चीज़ों से जो भी चीज़ें आप क्रिएट कर सकते हैं, आपका माइंड क्रिएटिव है, आप इस तरीके की चीज़ें सोच सकते हैं या फिर इस तरीके की चीज़ें आप खुद ही अपने घर में करते हो, तो वो सब कुछ आपको शूट करके यूट्यूब पे अपलोड कर देना है, ज़्यादा सोचना ही नहीं है, ठीक है। तो मेरे कहने का मतलब यही है कि आप जो कुछ भी बना सकते हो जिनसे हमारी लाइफ आसान हो जाती है, परफेक्ट हो जाती है, वो सब कुछ आप क्रिएट करके अपने art and craft वाले चैनल पे अपलोड कर सकते हो, ठीक है। तो जब ये सारी चीज़ें हो जाती है, यानी कि आपने आइडिया भी सोच लिया, सब कुछ परफेक्ट कर लिया, तो उसके बाद नेक्स्ट जो बारी है वो है वीडियो शूट करने की। यानी कि जब आपको अपनी वीडियो शूट करनी होगी तो आपको सिंपल से करना क्या है कि अपना ट्राइपॉड उठाना है, उसमें अपना स्मार्टफोन लगाना है, उसके बाद अपनी वीडियो को शूट करना है। तो आप जब अपना स्मार्टफोन ट्राइपॉड में फिक्स कर देंगे तो अपने स्मार्टफोन से आप जहाँ कहीं भी वीडियो शूट कर रहे हो तो उसका बैकग्राउंड क्या करें आप कि एक प्लेन पेपर रख दे वहाँ पे, उसके ऊपर सब कुछ करें। मेरे कहने का मतलब ये है कि आपको जीरोक्स पेपर के बारे में पता होगा। जीरोक्स पेपर जो होता है वो बिल्कुल ही वाइट कलर का आता है। तो ऐसे चार पांच पेज को लेकर के एक दूसरे के ऊपर चिपका देना है और उसको कहीं पे भी, जहाँ पे भी आपका स्पेस है, मान लीजिए कि कोई टेबल है उसके ऊपर ही आप सब कुछ करने वाले हो, तो उस टेबल के ऊपर उस पेपर को आपने रख दिया।
और उसी के ऊपर आपने वहाँ पे ट्राइपॉड पे अपना मोबाइल लगा करके इस तरीके से सेट कर दिया, यानी कि ये जो टेबल है ये टेबल है, ठीक है, और यहाँ पे अपने ट्राइपॉड लगा कर ट्राइपॉड लगाया, उसमें स्मार्टफोन लगाया और स्मार्टफोन का एंगल इस तरीके से कर दिया, ठीक है, यहाँ से ऐसे कर दिया, कैमरा नीचे की तरफ है और सब कुछ यहाँ पे परफेक्ट वे में यहाँ पे रिकॉर्ड हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी कुछ करेंगे आप तो सिर्फ आपके हाथ दिखाई देंगे, ये इतनी दूर तक चीज़ें दिखाई देंगी और जो भी चीज़ें आप बना रहे हो बस कंटिन्यू करते जाओ, रिकॉर्ड होते जा रही है। और रिकॉर्ड जब हो जाएंगी तो उनको सिंपल से एडिट करना है, यानी कि उसके मेन साउंड को म्यूट करके बैकग्राउंड म्यूजिक लगा करके हम यूट्यूब पे अपलोड कर देंगे, बस that's it, सारी चीज़ें कंप्लीट हो गई, ठीक है। और रही बात THUMBNA लगाने की, तो THUMBNA कैसे बनाना है इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, यानी कि आप अपने स्मार्टफोन से ही बहुत ही बेहतरीन THUMBNA बना सकते हो। तो THUMBNA कैसे बनाना है उसके लिए मैंने एक वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, उस वीडियो को आप एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। तो आपने सब कुछ कर लिया, वीडियो शूट भी कर लिया, सब कुछ कर लिया, तो उसके बाद हमें क्या करना है, अब वीडियो, अब अपनी वीडियो को एडिट करना है। तो अपनी वीडियो को एडिट करने के लिए हमें बैकग्राउंड म्यूजिक भी चाहिए। तो बैकग्राउंड म्यूजिक विदाउट कॉपीराइट वाले म्यूजिक हमें चाहिए, यानी कि वो जो बैकग्राउंड म्यूजिक हो वो कॉपीराइट फ्री होने चाहिए। तो इसके लिए हम YouTube के ऑडियो लाइब्रेरी का यूज करेंगे। तो YouTube के ऑडियो लाइब्रेरी के म्यूजिक को कैसे यूज करना है उसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस वीडियो को एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। और अपने वीडियो को आप अपने स्मार्टफोन से ही कैसे एडिट कर सकते हैं वो भी चीज़ें मैं वीडियो में आगे आपको बताऊंगा। और वीडियो को मैं एडिट करना आपको काइनमास्टर के अंदर सिखाने वाला हूं। आपको और अदर कोई भी एप्लीकेशन अच्छा लगता हो तो आप उसके अंदर भी आप अपनी वीडियो को एडिट कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और वीडियो एडिट करना सीख लेते हैं।
देखिए सबसे पहले क्या करना है, आपको काइनमास्टर ओपन कर लेना है अपने स्मार्टफोन में। जैसे ही काइनमास्टर ओपन होगा उसका सरफेस कुछ इस तरीके से दिखेगा। तो यहाँ प्लस पे क्लिक करेंगे और ये जो पहला रेशियो दिख रहा है सोलह इंच टू नाइन, इस पर सिंपल से आप क्लिक करेंगे। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपका सरफेस कुछ इस तरीके से दिखेगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे मीडिया वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और जो वीडियो आपने रिकॉर्ड की हुई है वही वीडियो यहाँ पे आपको सिलेक्ट करनी होगी, ठीक है। तो मैं अपनी कोई एक वीडियो सिलेक्ट कर लेता हूँ जिसके थ्रू आपको सब कुछ मैं अच्छे तरीके से समझा पाऊँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मेरी एक वीडियो है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ, हमारी वीडियो यहाँ पे आ गई, then यहाँ पे टिक मार्क करेंगे, ठीक है। तो हमारी वीडियो देखिए यहाँ पे आ चुकी है। मान लीजिए कि अगर DIY वाली मेरी वीडियो या फिर art & Craft वाली वीडियो यही है, तो ये वीडियो इस तरीके से आ गई। तो इस वीडियो का सबसे पहले हम क्या करेंगे, साउंड म्यूट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे टच करेंगे, वीडियो जैसे सिलेक्ट होगी तो यहाँ पे देखिए एक स्पीकर का ऑप्शन दिखेगा, इस पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये जो 100 दिख रहा है, ये 100 दिख रहा है, इसको ड्रैग करके नीचे करेंगे, यानी कि इसको जीरो पे कर देंगे। जैसे ही जीरो पे करेंगे इस वीडियो की साउंड पूरी तरीके से क्या होगी, म्यूट हो चुकी होगी।
हमने वहाँ पर टिक मार्क कर दिया। अब हमारी वीडियो को पूरी तरीके से साउंड म्यूट हो चुकी है, ठीक है। अगर आपको इस वीडियो में कहीं पे भी कुछ भी कट वगैरह करना है, मान लीजिए कि आपने जो वीडियो बनाई हुई है उस वीडियो में कहीं पे भी कुछ भी कट करना है तो उस उस वीडियो को इस तरीके से स्क्रॉल करेंगे, वहाँ पे इस तरीके से सेलेक्ट करेंगे, यहाँ कैंची पे क्लिक करेंगे और स्प्लिट एट प्ले हेड पे क्लिक करेंगे तो वो कट हो जाएगा। अब वहाँ से लेकर के मान लीजिए कि यहाँ तक का वीडियो मुझे क्लिप मुझे नहीं चाहिए तो यहाँ तक क्लिक करूँगा, फिर वीडियो को सिलेक्ट करूँगा, कैंची पे क्लिक करेंगे, स्प्लिट एट प्ले हेड पे। अब ये बीच वाला हिस्सा हमें नहीं चाहिए, तो बीच वाले हिस्से पे क्लिक करके यहाँ पे देखिए डिलीट का ऑप्शन आएगा, डिलीट कर देंगे। तो इस तरीके से ये चीज़ें डिलीट हो गई। और मान लीजिए कि आपको अपने वीडियो में कहीं पे भी टेक्स्ट लिखना है, कुछ लिखना है, तो जहाँ पे भी लिखना है ये रेड लाइन के पास उस वीडियो के पार्ट को कर देंगे। अगर मुझे इस वीडियो में यहाँ पे कुछ लिखना है तो यहाँ पे मैं इसको कर दूंगा, उसको लेयर पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे टेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे और जो कुछ भी आपको लिखना है यहाँ पे लिख सकते हो आप। मान लीजिए कि मुझे यहाँ पे लिखना है सब्सक्राइब, मैंने सब्सक्राइब लिखा, then okay press किया, ठीक है। इसको इस तरीके से ड्रैग करके आप जहाँ भी चाहो वहाँ पे लगा सकते हो। इसको इस तरीके से ड्रैग करके छोटा बड़ा कर सकते हो, इसको जहाँ पर मर्जी करे आप वहाँ पे लगा सकते हैं। यहाँ से क्लिक करके इसका फ़ॉन्ट चेंज कर सकते हैं और यहाँ से क्लिक करके इसका कलर आप चेंज कर सकते हो, ठीक है, जो भी आपको सही लगे। मैंने रेड कर दिया, ठीक, then tick mark कर देंगे। ये चीज़ें हो गई। अब जब ये चीज़ें हो जाएंगी तो वीडियो के स्टार्ट पॉइंट पे आएंगे और हमें अपने वीडियो में क्या करना है, बैकग्राउंड म्यूजिक लगाना है। तो उसके लिए यहीं पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा ऑडियो का, इस पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो जो बैकग्राउंड म्यूजिक आप डाउनलोड करके रखे रहेंगे अपने फ़ोन में कॉपीराइट फ्री वाले, तो उनको आपको यहाँ पे लगाना है। मान लीजिए कि यहाँ पे कोई एक बैकग्राउंड म्यूजिक है, मान लीजिए कि यही जो बैकग्राउंड म्यूजिक है ये मुझे लगाना है, तो इस पर क्लिक करेंगे इस तरीके से। तो जैसे ही आप क्लिक करते हो वो प्ले हो जाएगा, आपको सुनाई देने लगेगा। उसके बाद प्लस पे क्लिक करेंगे यहाँ, उसके बाद यहाँ पे टिक मार्क कर देंगे। तो ये बैकग्राउंड म्यूजिक मुझे अपनी वीडियो में लगाना है। तो बस ये बैकग्राउंड म्यूजिक यहाँ पे आ गया, बस हमारी वीडियो कंटिन्यू चल रही है, बैकग्राउंड म्यूजिक यहाँ तक आ गया। अगर मान लीजिए बैकग्राउंड म्यूजिक एक मिनट का है और आपकी वीडियो बीस मिनट की है या फिर दस मिनट की है, तो बैकग्राउंड म्यूजिक तो एक मिनट तक यहाँ पे आया, तो ये बैकग्राउंड म्यूजिक यहाँ तक लग चुका है। अब यहाँ पे हम आएंगे और फिर से क्या करेंगे, हम यहाँ पे ऑडियो पे क्लिक करेंगे और ये बैकग्राउंड मैंने लगाया हुआ है तो फिर से क्लिक करेंगे, प्लस पे क्लिक करेंगे, तो यहाँ तक अप्लाई हो गया, ठीक है। तो जहाँ तक आपको बैकग्राउंड म्यूजिक चाहिए वहाँ तक आप इसको अप्लाई कर देंगे, इस तरीके से लगा देंगे। Then ये सारी चीज़ जब हो जाएंगी तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा शेयर का, देखिए शेयर जैसा ऑप्शन आपको मिल रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको अपनी वीडियो मतलब ज़्यादा एच डी हाई क्वालिटी में चाहिए या फिर थोड़ा सा लो, क्योंकि आपके मोबाइल में कितना डेटा है और कितना स्पेस है उसको देखते हुए आपको सारी चीज़ें करनी होंगी। तो मैं इसको 720 पे रहने देता हूँ और यहाँ पे फ्रेम रेट आप 30 कर लेंगे और ये जो लाइन है इसको आप कम से कम 10 एमबी से ऊपर रखेंगे। उसके बाद एक्सपोर्ट का यहाँ पे ऑप्शन दिखता है, तो सिंपल से इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे हमारी वीडियो एक्सपोर्ट होगी और एक्सपोर्ट होकर के हमारी गैलरी में आ चुकी होगी, ठीक है।
तो अब आप सब कुछ सीख चुके हो कि कैसे वीडियो शूट करना है, कैसे एडिट करना है, टॉपिक्स कैसे फाइंड करने हैं, सब कुछ सीख चुके हैं। तो अब ज़्यादा मत सोचिए, अगर आपका इंटरेस्ट इन चीज़ों में है तो फटाफट अपना स्मार्टफोन उठाइए और जो भी आपके माइंड में आ रहा है, जो भी क्रिएटिव चीज़ें आपके माइंड में आ रही है, वो चीज़ें छोटी हो या बड़ी हो, कैसी भी हो, कितनी भी सिंपल ही क्यों ना हो, फटाफट उन टॉपिक्स पे वीडियो शूट कीजिए, एडिट कीजिए, अच्छा सा THUMBNA बनाइए और अपने चैनल पे अपलोड कर दीजिए। मेरी तरफ से आपके इस art and craft वाले नए चैनल के लिए ऑल द बेस्ट. और अगर आपके मन में किसी भी तरीके के और सवाल रह जा रहे हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, आपको रिप्लाई जरूर मिलेगा। तो ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं इसी तरीके की किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। Thanks for watching.